दोस्तो 38500 सिख्षक भरती को लेकर हाई कोट से फैसला आ चुगा है अपडेट लगा ही जा चुकी है आपको इस्क्रीन पर अपडेट दिख रहे होगी 38500 सिख्षक भरती हाई कोट ने खारिश की आचिका कहा 33 के कट आउफ पर भरती संबब नहीं दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स के साथ और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कांते हैं पूरा डिटेल से इलाबाद कोट की लखनव खंट पीट ने और सट यार 500 साया कद्यापक बढ़ती मामले में लगाए गई आचिका खरिश कर दिये लखनव खंट पीट के निया मूर्ती अब्दुल मुहिन ने फैसला सुनाते हुए कहा कि 33 बाटीस प्रतिशत के कट आउफ पर भरती संबब नहीं है दरसल प्रात्मिक स्कुलों में साया कद्यापको की आरसे डेयार 500 बढ़तीयों में कट आउफ सामाने वाओ पीसी के लिए 45 वा अन्य आरक्षित बर्गों के लिए 40 प्रतिशत तैय किये गई थी योगी सरकार ने लिकित परिक्षा से प पर ही की जानी चाहिए कोईट ने इस मामले पर 29 नवंबर 2018 को फैसला सुरक्षित रख लिया था जिसे आज सुनाया गया आपको बता दें प्रदेश सरकाने 2018 में सिक्षामित्रों के सायक अध्यापकपस से हटने के बाद 68500 की लिकित परिक्षा कराई थी इसे लेकर 9 जनव ले गए कट आफ को हाई कोट में चनोती दी गई थी इस पर इलावाद हाई कोट की लगनव फंट पीड ने अंतरे मादेश देते हुए कहा कि योगी सरकार मूल साचनदेश के अनुरूप रेजल्ट जारी कर सकती है साथ ही मामले की सुनबाई भी जारी रहेगी दोस्तों बहुत बड़ा जटका लग चुका है योगी सरकार को क्योंकि योगी सरकार के कट आफ में काफी बड़ा बदलाव किया था लेकिन इस बदलाव को पूरी तरीके से खारिश की जा चुकी है दोस्तों आप लोग कर्मेंट करके मुझे जल्दी से बता दीजिए आपको इसके साथ पाशी तरह की बेटरी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप हमरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो के टीक नीचे एक लालंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा आप उसको दबाईए और दबाने के बाद एक बैल का एक एक आगा आप उसको भी दबाईए तक इस तरह का है ने वीडियो आप तक अनीचे पहुंच सके और अपना खया लखेगा और मलकात होगी थैंक्यू